Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Hello friend, मैं आपका स्वागत करता हूं मेरा यूट्यूब चैनल DKD creation पर। आज के वीडियो में हम बात करेंगे conservative tradition of political theory के ऊपर, जहां पर हम देखेंगे कि Conservatism का बेसिक कंपोनेंट क्या है और उसके ऊपर हम आलोचना करेंगे। Conservatism एक पॉलिटिकल डॉक्ट्रिन है जो अपने ट्रेडिशनल इंस्टीट्यूशन और प्रैक्टिस को ज़्यादा महत्व देता है। वो अपने ट्रेडिशनल इंस्टीट्यूशन और प्रैक्टिस के थ्रू रूल एंड रेगुलेट होना चाहते हैं। वो मॉडर्न मीन्स एंड मेथड को रिजेक्ट करते हैं। Conservative political theory और conservatism in politics place full emphasis upon the value of tradition, traditional institution and traditional practices of politics in society. अगर हम बात करें Conservatism के बारे में तो Conservatism अपने ट्रेडिशनल इंस्टीट्यूशन, ट्रेडिशनल प्रैक्टिस को ज़्यादा महत्व देते हैं अपने पॉलिटिकल सिस्टम में। वो हर एक चीज़ को अपने ट्रेडिशनल मीन्स एंड मेथड के थ्रू रूल एंड रेगुलेट करना पसंद करते हैं। It strongly criticized the principle, theory and practices of liberalism, reformism, radicalism, revolutionary change and revolutionary reformism. अगर हम बात करें जो कि मॉडर्न मीन्स के विचारधारा हैं, जैसे कि लिबरलिज्म, रिफॉर्मिज्म, रेडिकलिज्म, ये सबको वो क्रिटिसाइज करते हैं। वो सोचते हैं कि उनके वजह से सोसाइटी में बहुत सारे परिवर्तन आते हैं, जिसके वजह से मानव के चरित्र में भी परिवर्तन आ जाता है, जिसके कारण वो ये सब प्रिंसिपल, ये सब आइडियोलॉजी को वो रिजेक्ट करते हैं। It projected distinct preference and support for historical, social and political inheritance of each society. अगर हम बात करें जितने भी सारे Conservatism हैं या Conservative Ideology को बिलीव करते हैं, वो चाहते हैं कि एक ऐसा प्रकार का सोसाइटी हो जहां पर ट्रेडिशनल वैल्यू, कस्टम को ज़्यादा प्रायोरिटी दिया जाता हो, जहां पर एक, एक प्रॉपर एक ऑर्डर हो या प्रॉपर एक सोशल ऑर्डर हो, ताकि समाज में एक संतुलित बना रहे। Conservatism के फादर है Edmund Burke, जो कि 12 जनवरी 1729 को डबलिन आयरलैंड में जन्मग्रहण किए थे, जिनका मृत्यु हुआ था 9 जुलाई 1797 बेकॉन्सफील्ड यूनाइटेड किंगडम में, जो कि एक आयरिश स्टेट्समैन एंड फिलोसोफर हैं। अगर हम बात करें Edmund Burke, जो कि अपने ट्रेडिशनल कस्टम इंस्टीट्यूशन को ज़्यादा प्रायोरिटी देते आ रहे हैं, जो कि ट्रेडिशनल वैल्यू के ऊपर ज़्यादा आधारित है, जो कि चाहते हैं कि एक ऐसा प्रकार का सोसाइटी हो जहां पर एक सोशल ऑर्डर हो, ताकि एक समाज एक संतुलित भाव से रूल एंड रेगुलेट हो पाए। फ्रेंड, अब हम कुछ फीचर्स देखेंगे जो कि Edmund Burke के द्वारा दिया गया है, जो कि Conservatism के ऊपर ही आधारित है। Edmund Burke stress on traditional institution of society. अगर हम बात करें Edmund Burke, जो कि ट्रेडिशनल सोसाइटी में जितने भी सारे इंस्टीट्यूशन होते थे वो सब इंस्टीट्यूशन को वो ज़्यादा गुरुत्व भाव देते थे, क्योंकि उनके आधारित पर आज के डेट में भी जितने भी सारे हम इंस्टीट्यूशन देखते हैं उनसे ही बोरोड हुआ है। तो इसलिए वो चाहते थे कि ट्रेडिशनल इंस्टीट्यूशन ही बेस्ट इंस्टीट्यूशन है, उसके आधार पर ही एक सोसाइटी को रूल एंड रेगुलेट होना चाहिए।
He oppose revolutionary reform और चेंजेस। अगर हम बात करें Edmund Burke, Edmund Burke हमेशा ही अपोज करते आ रहे हैं रिवोल्यूशनरी रिफॉर्म ऑफ चेंजेस को। वो सोचते हैं कि रिवोल्यूशन के थ्रू क्या होता है कि एक सोसाइटी में तुरंत बस सडनली चेंजेस आ जाता है, जिसके कारण क्या होता है सोसाइटी पूरा अनस्टेबल हो जाता है। He was against France revolution, जिसके बारे में उन्होंने अपने बुक में भी उल्लेख किया है कि फ्रांस रिवोल्यूशन के कारण कैसे एक समाज में एक रिवोल्यूशनरी रिफॉर्म आ जाता है, जिसके कारण समाज पूरा अनस्टेबल हो जाता है। अब हम बात करेंगे Conservatism के ओरिजिन के बारे में। ये ओरिजिन हुआ था एटीन सेंचुरी में, जब फ्रांस रिवोल्यूशन हमें देखने को मिला था 1789 में। उनका मूल लक्ष्य था कि मोनार्चिकल रूल को ओवरथ्रोन करना और वहाँ पर लिबर्टी, इक्वालिटी और फ्रेटर्निटी का स्थापित करना। बट अगर Edmund Burke के पर्सपेक्टिव में देखें तो ये सब उनके लिए गलत था, वो उसको क्रिटिसाइज करते हैं, जिनका उल्लेख उन्होंने अपना book reflection on the revolution in France 1790 में वो उन्होंने उसके बारे में बताया था, जहां पर उन्होंने क्रिटिसाइज करते हुए वहां पर मोनार्चिकल रूल को डिफेंड किए हैं और फ्यूडल ऑर्डर को भी, क्योंकि वो सोचते हैं कि फ्यूडल ऑर्डर और मोनार्ची एक सोसाइटी में स्थिरता बनाए रखने का काम करते हैं, मगर ये रिवोल्यूशन आ जाने से लोगों के भीतर अस्थिरता देखने को मिलता है, जिसके कारण समाज का नष्ट होना निश्चय है। अगर हम बात करें उनके अलावा नाइनटीन सेंचुरी में जितने भी सारे आइडियोलॉजी आए हैं, लिबरलिज्म, सोशलिज्म, नेशनलिज्म, ये सबको भी वो क्रिटिसाइज़ किए हैं। वो चाहते थे कि सोसाइटी में ये सब रिवोल्यूशन के कारण लोगों के व्यक्तित्व में बहुत सारा बदलाव आ जाता है, जिनके कारण और उनके भीतर और ज़्यादा अनस्टेबल व अस्थिरता देखने को मिलता है। वो चाहते हैं कि हमारे जितने भी सोसाइटी हो वो ट्रेडिशनल ऑर्डर के मुताबिक ही रूल एंड रेगुलेट है, ताकि उनके भीतर एक सामंजस्य बना रहे और सोसाइटी में एक स्थिरता रहे, ताकि एक समाज को एक अच्छे भाव से परिचालन किया जाए। अब हम बेसिक कंपोनेंट ऑफ Conservatism के ऊपर आलोचना करेंगे। सबसे पहले आता है cardinal importance of traditional value and custom of society, जहां पर लिखा गया है कि a central thread which run through a whole fabric of Conservatism is the desire to conserve, maintain and follow historical tradition, value and institution of social, economical, political and cultural life of the society, respect for time, honor, social and political tradition, custom and institution is the key element of conservative political theory. अगर हम उसको साफ-साफ समझने की कोशिश करें तो Conservatism का मेन लक्ष्य ये है कि वो अपने ट्रेडिशनल इंस्टीट्यूशन, कस्टम, कल्चर को प्रिजर्व करना चाहते हैं, ताकि वो चीज़ हमारे समाज में वंचित रहे और उसमें कोई भी चेंजेस ना आए और हम हमारे सोसाइटी को बेहतर भाव से रूल एंड रेगुलेट कर पाएँ।
सेकेंड कंपोनेंट है full faith in the wisdom of age and historical inheritance. वहाँ पर लिखा गया है कि tradition, custom and institution of historical importance are regard as the pillar of wisdom and experience of the ages. Conservatism uphold faith in the wisdom of ages and social inheritance. अगर हम बात करें तो Conservatism का और एक कंपोनेंट है जहाँ पर वो अपने विजडम एज, जो कि पुरातन काल में जो भी शासन पर आ, प्रचलित होता था वही प्रचलित पद्धति को वो अपने कार्डिनल इम्पोर्टेंस में ज़्यादा गुरुत्व भाव दिए हैं। वो चाहते हैं कि उनके मुताबिक जैसे उस समय रूल एंड रेगुलेट होता था, अभी के समय भी वैसा ही करना चाहिए ताकि हमारे समाज में एक स्थिरता बना रहे, जिसको जो काम दिया गया वो ही फंक्शन करें, तभी जाकर हमारे समाज में एक स्थिर भाव रह पाए। उसका और एक बेसिक कंपोनेंट है respect for and adherence to tradition, custom and value ensure peace, order and stability. उनके मुताबिक ये है कि एक समाज में अगर स्थिरता और शांति बजाय रखना है तो हमें ट्रेडिशनल इंस्टीट्यूशन को ज़्यादा फॉलो करना पड़ेगा, ज़्यादा गुरुत्व देना पड़ेगा, तभी जाकर हमारे सोसाइटी में पीस स्टेबिलिटी बरकरार रहेगा और एक हम एक अच्छा सोसाइटी का निर्माण कर पाएंगे। उसका और एक बेसिक कंपोनेंट है rejection of abstract principle and ideology. उनके मुताबिक यहाँ पर बोला गया है कि conservatism disrupt abstract principle and radical idea. It believe in the virtue and wisdom of historical experiments, traditional custom, value and institution. अगर हम बात करें जितने भी सारे Conservatism हैं वो सोचते हैं कि जितने भी सारे और बहुत सारे आइडियोलॉजी हैं जो कि हमारे समाज को बांटने का काम करते हैं, वो चाहते हैं कि हमारा सोसाइटी एक ट्रेडिशनल मीन्स एंड मेथड के थ्रू परिचालन हो, वहाँ पर ट्रेडिशनल कस्टम वैल्यू को ज़्यादा प्रायोरिटी दिया जाए ताकि हमारे समाज में एक स्थिर भाव व स्टेबिलिटी व पीस वहाँ पर बरकरार रहे। Acceptance of reform and pragmatic approach towards reform and the process of reform. अगर हम बात करें Conservatism के आइडियोलॉजी के ऊपर तो Conservatism बिलीव करते हैं प्रैग्मेटिज्म के ऊपर। प्रैग्मेटिज्म का मतलब है हर एक चीज़ को प्रैक्टिकली उसको अपने सोसाइटी स्तर पे उसको परिचालन करना, वहाँ पर उसको सोसाइटी लेवल तक लेकर जाना और सोसाइटी में ही उसको टेस्ट करना। मगर जितने भी सारे अगर हम बात करें आइडियोलॉजी दिए हैं जितने भी सारे फिलोसोफर ने, उनका आइडियोलॉजी उतना आ, प्रैक्टिकल नहीं होता है जो कि आइडियल स्टेट में देखने को मिलता है बा यूटोपियन सोसाइटी में देखने को मिलता है। तो इसीलिए यहाँ पर Conservatism प्रैग्मेटिक को ज़्यादा गुरुत्व दिए हैं। All changes and reform must be based on needs of the society, way of life of the people and utility of the proper change and reform. अगर हम बात करें Conservatism ग्रेजुअल चेंज को ज़्यादा बिलीव करते हैं, ना कि रिवोल्यूशनरी चेंज। तो ग्रेजुअल चेंजेस में वो चाहते हैं कि सोसाइटी के डिमांड, सोसाइटी के रिक्वायरमेंट के बेसिस पर हमें कुछ फॉर्मल चेंजेस लाना चाहिए, बात थोड़ा ग्रेजुअल चेंजेस करना चाहिए ताकि समाज तुरंत एक डायरेक्ट कन्वर्ट ना हो जाए एक अन्य सोसाइटी में हो, वो ग्रेजुअली वो समय के अनुसार वो हर एक चीज़ को धीरे धीरे एक्सेप्ट करने पर ही बिलीव करते हैं।
Further, these changes and reforms should be gradually incorporated in the life of the society. There should be no place for revolution or radical and opportunistic change and reform. तो जनरली यहाँ पर वो अपने आइडियोलॉजी में ये एक चीज़ बहुत गुरुत्व भाव से दिए हैं कि हमें रिवोल्यूशनरी चेंजेस नहीं चाहिए, हमें ग्रेजुअल चेंजेस चाहिए ताकि हमारे समाज में स्थिरता बना रहे। हमें ग्रेजुअल को एक्सेप्ट करना है, ना कि रिवोल्यूशनरी को। ग्रेजुअल क्या है, स्लो एंड स्टीडी होता है, मगर रिवोल्यूशनरी क्या होता है, सडन होता है, जिसके कारण यहाँ पर कंजर्वेटिव चाहते हैं कि उनके सोसाइटी में एक, एक ग्रेजुअल चेंजेस आए ताकि उनके समाज में स्थिरता बना रहे। उसका और एक कंपोनेंट है society as an organic whole and not a collection of individual. वहाँ पर वो लिखे हैं कि conservatism reject the liberal view of the state which regard it as a creation of human will, machine और creation of contract and society as a collection of individual. Society involve common historical inherited and acquired institution which are vital part of the social fabric and which such must be respected, upheld and followed by the people of society. तो यहाँ पर जो Conservatism फिलोसोफर हैं वो यहाँ पर अपने आप व्यू पॉइंट देते हुए यहाँ पर बोल रहे हैं कि हमारे सोसाइटी में हर एक चीज़ जो कि हिस्टोरिकली निर्माण हुआ है, निर्माण हुआ है तो उसको हमें रेस्पेक्ट देना चाहिए, जो वो चाहे हमारा ट्रेडिशनल इंस्टीट्यूशन हो, वो ट्रेडिशनल कस्टम हो, वो चाहे हमारा वैल्यू हो। तो हर एक चीज़ के पीछे एक हिस्ट्री ही है, वो हमारा ट्रेडिशन है, वो हमारा कल्चर है, इसीलिए हमें उसको ज़्यादा प्रायोरिटीज देना है। Pessimistic view of human nature, यहाँ पर साफ साफ बोला गया है कि जो मानव होता है वो पावर सीकिंग होता है, वो अपने लाइफ को सिंपल और ईजियर तरीके से जीना चाहता है। साथ ही साथ वो बहुत ही सेल्फिश होता है, करप्ट होता है, ग्रीडी होता है और पावर हंग्री होता है। तो जिसके वजह से वो अपना रैशनलिटी खो बैठता है, जिसके वजह से हमें एक ऐसा प्रकार का व्यवस्था चाहिए जहाँ पर एक स्ट्रॉन्ग स्टेट हो, जहाँ पर उसका स्ट्रॉन्ग लॉ हो, जो कि लोगों के भीतर एक पीस, सिक्योरिटी, स्टेबिलिटी बरकरार रखेगा। It is therefore essential for live along with the time tested and familiar tradition, custom और ट्रेडिशन। तो यहाँ पर वो ट्रेडिशनल कस्टम्स इंस्टीट्यूशन को ज़्यादा गुरुत्व देते हुए यहाँ पर बोले हैं कि अगर हमें इंसान को स्थिरता रखना है, उनको कंट्रोल में रखना है, तो हमें हमारे ट्रेडिशनल इंस्टीट्यूशन को ज़्यादा फोकस करना पड़ेगा, क्योंकि अगर हम ट्रेडिशनल इंस्टीट्यूशन को देखें तो वो ज़्यादा ही बहुत बेहतर है, जहाँ पर लोगों को कैसे एक अच्छा जीवन दिया जाए उसको लेकर वहाँ पर बहुत सारे ऐसे प्रिंसिपल दिया गया है जिसके वजह से एक लोग अपना लाइफ को बहुत ही कंफर्टेबल मैनर में जी पाएगा। Faith in social hierarchy, inequality and aristocracy. Conservatism believe in hierarchy, inequality in organic society is natural because all the person are neither equal, intelligent nor uh, equally capable. Mo- moreover, they play different roles and enjoy different status in society. However, such an inequality and hierarchy does not lead to conflict because society rests upon established historical tradition, value, custom and institution, because of which the people naturally remain bound together by mutual obligation and reciprocal duty. According to conservatism, inequality, hierarchy and aristocracy are the natural features of social life. तो जनरली यहाँ पर जितने भी सारे इनइक्वालिटी को ज़्यादा यहाँ पर प्रायोरिटी दिया गया है, जहाँ पर बोल रहे हैं कि इनइक्वालिटी ही हमारे सोसाइटी में स्थिरता रखता है, जहाँ पर हर एक व्यक्ति अपने काम को समझ पाता है, वो उनका ड्यूटी को वो अच्छे से परफॉर्म कर पाता है। तो जिसके वजह से यहाँ पर जो Conservatism के आइडियोलॉजी बात जो भी उसके विचारधारा हैं वो ये सब इनइक्वालिटी को एक्सेप्ट करना चाहते हैं और साथ ही साथ वो एरिस्टोक्रेसी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को भी अच्छा मानते हैं, ताकि उनके भीतर एक बेटर कोऑर्डिनेशन, एक सामंजस्य सा बना रहे, जहां पर हर एक व्यक्ति अपने दायित्वों के बारे में जान पाए। Conservatism is tooth and nail opposed to revolution, revolutionary change and radical reform. Edmund Burke was strong and committed conservative political thinker and he was strongly opposed to French Revolution and the radical change that followed in the post-revolution year. He strongly projected the view that such revolution and all revolutionary changes are negative and counterproductive, which never leads to uh, real necessary, useful and enduring changes and reform. तो जनरली अगर बात करें तो जितने भी सारे Conservatism होते हैं वो रिवोल्यूशनरी रिफॉर्म को क्रिटिसाइज करते हैं। वो सोचते हैं कि रिवोल्यूशन के कारण सोसाइटी में जो कि सडन बदलाव आ जाने के कारण जो ह्यूमन के लाइफ ह्यूमन सोसाइटी में बहुत ही अस्थिरता देखने को मिलता है, जिनके कारण ह्यूमन अपना होश खो बैठता है और वो अपने सोसाइटी को और स्थिर नहीं रख पाता है। तो यहाँ पर वो चाहते हैं कि सोसाइटी में चेंजेस हो, मगर ग्रेजुअल चेंजेस हो, ताकि ह्यूमन भी उसको धीरे धीरे सोसाइटी उसको धीरे धीरे एक्सेप्ट कर पाए और एक स्वाभाविक जीवन वो जी पाए।